हेलो गाईज वेलकम बैक टो माई चैनल लिटरेचर सेरीज आज की वीडियो में हम बात करेंगे जोन बेटसमीन दुवारा लिखी हुई पोईम इनेक्सपेंसिव प्रोग्रेस के बारे में सबसे पहले इसके टाइटल के बारे में जानते हैं के इनेक्सपेंसिव प्रोग्रेस का मतलब क्या है एक्सपेंसिव का मतलब होता है महंगा और इनेक्सपेंसिव का मतलब हो गया चीप यानि सस्ता यह सस्ती सो प्रोग्रेस होती है प्रगती यानि डेवल्पमेंट सो इसका मीनिंग हो गया सस्ती प्रगती मतलब सस्ता डेवल्पमेंट बेट समीन ने ये पोईम 20th century में लिखी थी और ये पोईम तब लिखी गई थी जब काफी ज़्यादा डेवल्पमेंट होने लगी थी यानि कि industrialization में और concrete form जो है उसमें काफी ज़्यादा डेवल्पमेंट होने लगी थी और उस डेवल्पमेंट की आड में जो natural resources हैं उनको destroy किया जा रहा था यानि कि जंगल पेड पोधों को काटा जा रहा था और जो natural sites हैं यानि water sources हैं उनको भी pollute किया जा रहा था काफी सारी factories वगेरा बन रही थी motor car जो सबसे important है इसमें motor car उस time developed हुई थी और इसको काफी ज़्यादा criticize भी किया गया था इस चीज को क्योंकि इन सब चीजों से काफी ज़्यादा pollution हो रहा था और development के नाम पे जो हमारे natural resources हैं उनको उनकी भी बरवादी की जा रही थी इस इन सब चीजों को लेकर ही जो हमारे writer है point है John Batsamin वो इस poem के दुआरा एक satire करते हैं इस progress को और इसको एक सस्ती progress कहते हैं Before starting please subscribe the channel guys and hit the bell icon so that you can got other videos automatically by this you can check i button and description box also there are other videos let's start the point encase your legs in nylons best ride your hills with pylons oage without a soil away with gentle willons and all the elmi billows that throw your valleys roll so इसमें point कहते हैं के अपनी legs को अपनी टांगों को nylons के साथ cover कर लो nylons एक new fabric जो है nylons उसकी बात कर रहे हैं point जो के उस समय नया-नया market में आया था तो उसके साथ cover करो in case का मतलब होता है cover करना best ride your hills with pylons pylons होते हैं electric जो balls होते हैं बिजली के खंबे उनको बोला जाता है pylons सो कहते हैं कि जो hilly areas पे pylons हैं उनके उपर चड़ो जाकर उनको visit करो जाके O.H. Without a soul O.H. यहाँ पे वो दुनिया को बोलते हैं modern जो people हैं उनको बोलते हैं without a soul बिना आत्मा के लोगो away with gentle willows and all the amy willows away का मतलब है के दूर हड जाओ और दूर ले जाओ gentle willows willows trees होते हैं उनको बोला गया है कि जो अच्छे trees हैं प्यारे प्यारे trees हैं उनको खतम कर दो and all the amy willows that throw your valley rolls और क्या है जो amy willows है amy भी एक पेड होता है और उसकी waves है जो हवाईं चलती हैं valleys में घाटिज में उन जो द्रक्त हैं उनके दुआरा so उनको भी खतम कर दो so यहाँ पे जो bad semaine है वो एक satire के रूप में ये poem लिखते हैं और सारी poem में वो satire ही कसते हैं modern era के उपर modern जो age है उसके उपर के इस modern age में काफी सारा जो nature है वो तभाव हो चुका है so next answer let's say goodbye to hedges and roads with grassy edges के जो hedges हैं मतलब जो natural तरीके से जाडिया और पेड पोधे उगे हुए होते हैं उनको goodbye बोल दो मतलब अलवीदा बोल दो उनको खतम कर दो roads with grassy edges और क्या करो roads बना दो वहाँ पे grassy edges जिनके edges पे किनारों पे corner पे खास लगा हुआ होता है and winding country lanes और क्या करो जो countries है lanes मतलब country मतलब जो हमारे गाउं side area होता है ठीक है उनकी जो lanes मतलब उनकी गलियां होती हैं उनको क्या कर दो एक तरह से modernize कर दो roads के रूप में उनको convert कर दो let all things travel fast ताकि जो सारी हम लोग है या फिर सारे जो गाड़ियां वगेरा हैं वो क्या कर सकें वो travel fast कर सकें where motor car is master जहाँ पे motor car जो है वो master हो till only speed remains और यहाँ पे सिर्फ speed ही speed हो सारी जो सडकी है roads हैं उन पे बड़ी तेजी से motor cars चलें और सारे roads जो हैं वो पक्के हों जो countryside की छोटे छोटे और कच्चे जो you know lanes हैं उनको जो उनको convert कर दो पक्की सडकों में destroy the ancient in signs but strew the roads with tin signs destroy कर दो क्या destroy करो ancient in signs ancient in जो होती है पुरानी समय में प्रिटिश जो प्रिटिश मतलब देश है वहाँ पे क्या होता था इंस बनाई जाती थी लोगों के ठहरने के लिए खाना और पीने की सुविदा वहाँ पे दी जाती थी लोगों को जरूरत पढ़ने पर और उनके उपर जो sign लगे होते थी वो sign boards लकड वगेरा के बनी हुए होते थी तो point कहते हैं कि उन सब को destroy कर दो और उनको tin की tin जो एक धातू होती है उनके sign बनाओ वहाँ पे और keep left M4, keep out और ये सब चीज़े वहाँ पे लिख दो ये signs होते हैं जैसे हम देखते हैं roads पे, lights के उपर वहाँ पे sign लगे होते हैं वैसे ही sign यहाँ पे लिख दो command, instruction, warnings और command दो उनको instructions लिखो वहाँ पे, warnings लिखो जैसे हम देखते हैं roads के उपर सडकों पे warnings लिखी हुई होती हैं बिल्कुल वैसे ही repetitive, adorning the rocked right, roundabout और जो traffic junctions हैं उनको क्या कर दो उनको decorate करो unnatural, जो artificial चीज़े हैं उन चीजों से उनको decorate करो for every row obscenity must have its small amenity its patch of shaven green और देखो for few row obscenity होती है obscenity, sorry obscenity ये अशलीलता को बोलते हैं और must have its small amenity और जो point है ये जो obscenity है यहां पे वो बोलते हैं कि अगर आपको जो nature है वो एक अशलीलता लगती है तो इसको destroy करो और इसकी जगां पे जो small small जो आपकी चीज़े हैं जो आप artificial चीज़े create कर रहे हो उनको वो amenity बोलते हैं कि जो सहूलत की चीज़े आप लोग पैदा कर रहे हो उनको पैदा करो सारी nature को destroy कर दो इस patch of shaven tree इवन जो green है sorry greenery है घास है उसको भी क्या करो उसको भी shave करो जो घास हुगा हुआ होता है वो थोड़ा you know unshaved होता है so writer कहते हैं कि उसको भी आप shave कर दो and hoardings look a wonder in banks of floribunda hoardings होती है जो poster लगे होते हैं बड़े बड़े और काफी बड़ी बड़े hoardings लगा दो poster लगा दो जो wonders करे मतलब चमक धमक वाले ऐसे poster लगाओ और उनके sides में क्या करो bed of roses bed of roses मतलब काफी सारे flowers लगा दो और flowers की काफी सारी चद्रे भी चादो वहाँ पे with flood lights in between और वहाँ पे lights लगा दो जो lights लगी होई होती हैं सडकों के उपर वो lights वहाँ पे लगा दो leave no old village standing which could provide a landing for aeroplanes to roar कोई भी village को मत छोड़ो सारे village को खतम कर दो कोई भी जो छोटे छोटे विलेज हैं जिसमें सारी natural चीजें भरी होई होती हैं उन सब को खतम कर दो और क्या करो जो क्या कर सकते थे provide aeroplanes जो होते हैं उनके लिए landings मतला जो खुला मैदान होता है landing जहां पे aeroplanes land करते हैं उन सब चीजों को भी destroy कर दो but spare such cheap defacements as hurts with shattered casements unlived in since the war but कुछ hurts को ऐसे ही छोड़ दो वो कैसी hurts हैं जो shatters होई हुई हैं टूटी फूटी हैं casements जो उनके windows हैं वो टूटे फूटे हैं और बस उनको छोड़ दो और ये सब कब की टूटी फूटी हैं जब war का time था world war का time था वो तब से ही टूटे फूटे हैं so इनको ऐसे ही रहने दो let know provincial high street which might be your or my street look as it used to do so in lines में point पोलते हैं कि जो provincial streets हैं मतलब गाओं की गलियां हैं countryside की गलियां हैं जो के कभी हमारी और आपकी हुआ करती थी उन सब को भी destroy कर दो उनको भी ना रहने दो आप but let the chain stores place here there miles of black glass fascia and traffic thunder throw but जो chains of store places हैं मतलब जो वहाँ पे दुकाने हैं दुकानों की एक chain chain मतलब काफी सारी जो दुकाने इकटी हैं उनको छोड़ दो वहाँ पे और वहाँ पे एक traffic thunder मतलब काफी जादा traffic jam जो है वहाँ पे वो create कर दो काफी सारे traffic elements जो हैं like cars, truck वगेरा वो सब चीजें वहाँ पे छोड़ दो roads बना के ताके वहाँ पे एक थंडर आय ट्राफीक का नेक्स एंजा और अगर कहीं भी कुछ greenery बची हुई है scenery बची हुई है, अच्छी जो sites हैं वो बची हुई है so उनको भी destroy कर दो, उनको भी protection की कोई ज़रूरत नहीं है जैसे कुछ natural sites होती है ना, natural scenery वगेरा ऐसी places होती है उनको भी destroy कर दो और वहाँ पे power stations बनाओ electricity के लिए वहाँ पे ऐसे plants लगाओ जो power produce करते हूँ natural चीजों को खतम करके, natural resources को खतम करके वहाँ पे duplicate resources बनाने की factories लगाओ और जब यह सारे roads lightened हो जाएंगे, मतलब यहाँ पे सारी जगा रोशनी ही रोशनी होगी और concrete monsters होगे यानि के चारो तरफ concrete की बनी होई buildings होगी और gallows overhead और उन roads पे gallows overhead होगे मतलब वहाँ पे lights जो होती है हम road side पे देखती है वो ऐसे बनी होती है जैसे के fancy लगाने वाला जो तकता होता है उसके नीचे मतलब नीचे करके थोड़ा सरलटका होता है like उस shape में roads पे जो lights होती है वैसी कई बार हमको देखने को मिलती है so वैसी lights वहाँ पे inject कर दो based in the yellow vomit और हम देखते हैं वो lights normally yellow color की होती है so उनको क्या करो yellow color की lights करो जैसे वो monster जो है vomit कर रहा हो उल्टी कर रहा हो each monster belch from it we will know that we are dead और उन सब में से वो monster जो निकलेंगे और हमको पता है कि तब तक हम dead हो चुके होंगे वो जो concrete के बने हुए monster है वो हमको तब तक destroy कर चुके होंगे हमारी सारी जो humanity है और हमारी अर्थ है वो तब तक destroy हो चुकी होगी सो इस poem के जरीए batsamine एक satire करते हैं modern era के उपर modern जो development है उसके उपर वो satire कर रहे हैं मतलब उसको criticize करते हैं उसके अलोशना कर रहे हैं कि आप लोग natural जो चीज़े हैं उनको खतम किये जा रहे हो और उनकी जगां पे artificial चीज़े develop कर रहे हो so according to point it is a inexpensive progress ये एक सस्ती तरक्की है सस्ती प्रगती है